सात्रवे मंजिल के बैलकोनी में खड़ा था मैं हाथ में मेरे था कुछी दिर पहले का निकाला हुआ एक रिजल्ट रिपोर्ट नीट दोहजार बीस मेरे चोथे एटेम्ट के बाद भी रेंक आया सिक्स डिजिट तो जाहिर सी बात है कि मुझे कोई भी सिट नहीं मिलने वाला था खुद के और दुनिया के नजर में मुझे एक टैग मिल गया था जिसका नाम था लूजर जो जिन्दिगी के सारे जंग को हार चुका था अब भला मैं किसको क्या मूँ दिखाता मेरे सामने मेरा पूरा पास्ट प्रेजेंट और फ्यूचर का फ्लैस बेक चल रहा था पापा के इतने पैसे और खुद के इतने वक्त को बरबात करने के बाद आज अगर मेरे पास कुछ बचा था तो वो था बस एक रिजल्ट का प्रिंट आउट पेपर जो किसी भी काम का नहीं था दिमाग में चल रहे मेरे हजार ख्याल मुझे ये सोचने के लिए मजबूर कर रहते और वो एक सवाल था कि क्या कि क्या मुझे मर जाना चाहिए और पता नहीं क्यूं और कैसे मुझे लगा कि खुद कुसी मेरे ये सारे सवाल का जबाब था पर पलक जपकते ही मैं बैलकोनी से नीचे कूद गया अपनी सारे परिशानियों के बिच जूच के जब मैं नीचे गिरने लगा तो मुझे दुनिया के कुछ कड़वे सच साब दिखने लगा मैंने देखा कि सिक्स फ्लोर के मिश्टर और मिसेस महता जिनका कुछी मेने पहले लबमेर्ज हुआ था वो दोनों एक दुसरे से जगड रहे थे और जगडा भी ऐसा कि एक दुसरे को मार रहे थे फिफ फ्लोर का समीर इतना अमीर और रैस होने के बावजूद भी अपना हर रोज का एंटी डिप्रेशन मेडिसिन ले रहा था फ्लोर के मिसेस पटल इस बात को याद करके रो रहे थे कि कैंसर से पिडित उनकी चार साल की एकलोती बेटी अप कुछी दिन की महमान थी फ्लोर के वो दुबला पतला सा बुढ़ा अंकल अभी भी दरवाजे पे किसी का इंतजार कर रहे थे कि काश कोई तो आके कम से कम एक बार उन्हें पूछ लेता कि वो कैसे हैं सेकंड फ्लोर के हाल ही में डिस्टिक्ट पर बनी रेसमा इसलिए रो रही थी क्योंकि उसके पापा अब जबरदस्ती उसे उस टीचर के पास भेज रहते जो उसे गंदी नजर से देखता था और वो विचारी कुछ कह भी नहीं पाती थी फ्लोर के बेकार और बेरुजगाल रहूल आज भी दस नीज़ पर खरिट के लाया था कुछ जरूरत का जॉब ढूनने के लिए ग्राउंड फ्लोर में वो सिकूरिटी गर्ड अंकल विचारा इस टेंसन में बैटे थे कि उनका बेटा किसी एक लड़की को लेके कहीं भाग गया है बहुत ही चंद वक्त के बीच मुझे एक बहुत ही जरूरत मन चीज़ सिखने को मिला छट से कूदने से पहले मुझे लगा था कि मैं दुनिया का सबसे बदनसीब इंसान हूँ पर अभी मुझे दुनिया में मौझूद सारे खुशनसीब इंसान का बदनसीबी दिखने लगा था मुझे अब जाके ये पता चला कि प्रोब्लम्स होते हैं यार वो भी मेरे प्रोब्लम्स से बहुत ज़्यादा बड़ा जिस चैन की निन सोने के लिए मैं मौत का सहरा लेने जा रहा था वही मौत मुझे बैचैन करने लगा लगा जैसे अरे ये मेरे साथ कुछ भी तो नहीं हुआ है यार अभी तो पूरी की पूरी जिन्दगी जीना बाकी है पर सायथ मेरे पास और वक्त नहीं था क्योंकि गुस्टे से मेरा लिया गया फैसला का नतीजा था वो भी सजाए मौत और ऐसे ही खतम हो गया मेरा कोशिस और मेरी कहानी मेरे पास तो वक्त नहीं था पर तेरे पास तो है तो तू क्यों ऐसा सोच रहा है यार क्या हो गया? खतम हो गया है जिन्दगी क्या? हार गया ना? खुझ से भी और दुनिया से भी? बहुत परिसान्या हो गया है ना तेरे जिन्दगी में? चल तुझे एक छोटा सा कहानी सुनाता हूँ एक लड़का था जब वो पाथ साल का था तो उसके पापा का डेथ हो गया 16 साल में वो स्कूल छोड़ दिया 17 साल तक के अंदर वो चार नोक्रिक हो चुका था 18 साल में वो साधी कर लिया और उसके ये 18 से 22 साल के अंदर उसके जिन्दगी में बहुत कुछ हुआ जैसे कि वो एक रेलवे कंड़क्टर था और उसका जॉब चला गया फिर वो आर्मी जोयन कर लिया पर वहां से भी निकाला गया फिर उसने लॉज स्कूल के लिए अटेम्ट किया वहां भी उसे कुछ मिला तो वो था बस रिजक्सम फिर वो एक इंसुरेंस सेल्शन बन गया पर उसमें भी वो असफल हो गया 19 साल में वो पापा बन गया और 20 साल के वक्त उसकी बीबी उसे छोड़कर उसकी बेटी को लेके कहीं चली गई फाइनली वो एक छोटी सी होटेल में जाके एक कुप की तरह काम करने लगा यहां तक की एक बार खुदी के बेटी को किटनाप करने के प्लान में वो अशफल रहा था इसी बीच उसे 65 साल हो गया और वो रिटेर हो गया रिटेर्मेंट के पहले ही दिन उसे सरकार से मिला 105 डोलर मानो जैसे सरकार उसे बोल रहा हो कि वो देश के लिए अपना कुछ भी नहीं कर पाया इतने सारे परिसानियों से हार जाने के बाद तभी उसने ठान लिया कि वो खुदकुसी कर लेगा खुदकुसी करने से पहले वो सुसाइट नोट में अपना आखरी क्वाइस लिखने की बज़ए ये लिखा कि वो जिन्दगी में और क्या कर सकता था तभी उसने एक बहुत ही खुबसुरत चीज रियलाइज किया और वो था कि ऐसी बहुत सारी चीजे थी जो वो करने की कोसिज भी नहीं किया और एक ऐसा भी काम था जिसको वो दूसरों से बहतर कर सकता था तो और क्या था उठाया उसने अपना रिटर्मेंट का पैसा उससे कुछ चिकन खरीद लिया और अपने रेसिपी के मुताविक उसको फ्राय करके घर से घर बेजने लगा और जिस इंसान 65 साल के एज में सुसाइट करने के लिए निकला था वही इंसान 10 साल के अंदर खड़ा कर दिया खुद का अपना शामराजिय जिसका नाम था के एफसी तो मुद्दा क्या है जवाब है एटिचूड जिन्दगी जीने की एटिचूड जब 65 साल का एक बुढ़ा इतने सारे कठनयायों के वावजूद भी सफलता को अपना नाम कर पाया तो तू क्यों नहीं दसजार फेलर को फेस करने के बाद जब थोमा सेडिसन अपना बॉल्ट डिस्कोवर कर सकता है तो तू क्यों नहीं खुद के अंदर कोई creativity नहीं है कहकर जिस वाल्ट डिस्नी को नौकरी से बाहर निकाल दिया गया था वो अगर आज खुद के डिस्नी कमपानी और Mickey Mouse के लिए जाना जाता है तो तू क्यों नहीं कभी न वक्त निकाल कर खुद से एक बार ये चीज़ पुछा कर कि तू क्यों नहीं देखना इसका बहुत ही खुबसुरत जवाब आएगा खुद के परिशानिया अगर इतना बड़ा लग रहा है तो जाके कभी रज़दी की रेल्वेश चेसन में उन्हें देखना जिनके किसी के पास पैर नहीं है तो किसी के पास हाथ नहीं कोई देख नहीं सकता तो कोई सुन नहीं खुद को एक बार उनके जगर रख कर सोचना फिर तुझे ये तेरे खुद के जिन्दगी का मोल पता चलेगा जब भी मन में ख्याल खुद कुशी का आता है न तो ये पास बाते हमेसा याद रखना पहली बात तेरी ये जिन्दगी बहुत खुब शुरत है दोस्त और उससे भी बड़ी बात ये है कि जो बात तुझ में है वो किसी और में नहीं अरे दुनिया मरेगा देखना भाई एक दिन तेरे जैसा बनने के लिए अरे ये खुद कुशी तेरे किसी भी शमशा का समाधान नहीं है दुनिया में कोई भी चीज पर्मनेन नहीं है मेरे दोस्त सिवाए इस मौत की आज से कुछ महिने बात देखना ना ही तुझ ये सारे प्रोब्लेम्स के लिए सोचेगा और ना ही ये दुनिया इसे याद रखेगा तो एक फुद्दू सी परिसानिये के लिए क्या दरना भाई तेरी ये जिंदगी बहुत कीमती है जिसे तु भेलू ले सोच रहा है न उसी ये जिंदगी के लिए सैकडों लोग दुआ मांगते हैं दुनिया में तो एक खालिक पत्थर का भी कुछ कीमत होता है मेरे दोस्त और तु तो एक अनमोल हीरा है खुद कुछी तेरे कहानी के अंत करने के साथ साथ उनकी भी कहानी का अंत लाएगा जो तेरे भरोसे सांस लेते हैं एक बार सोच के देख कि तेरे मौत के अंतिम ससका के बाद जब तु बस एक आत्मा बनके तेरे अपने को रोते देखेगा तो तुझे अपने माबाप के लिए एक बार फिर से उठने का मन करेगा और तब तेरे मुझे बस एक ही लफ्स निकलेगा कि कास एक सच्चा योधना कभी भी जंग के मैदान को छोड़ के नहीं भागता या फिर किसी भी दर्दनाग परिस्तिती में हार सुईकार नहीं करता वो युद्ध करता है आखरी सांस दग चाहे जीते या फिर हारे चाइना के सबसे अमीर जैकमा का कहना है कि आज बहुत ही कठीन है कल इससे भी ज्यादा कठीन होने वाला है पर परसो यानि कि कल के बाद आने वाला दिन बहुत ही ज्यादा खुपसूरत होने वाला है बस दिक्कत ये है कि हम कल के साम को ही मर जाते हैं आने वाले खुपसूरती का बिना परवा किये मेरे दोस्त वक्त अभी भी बचा है फारते उस सुसाइट नोट को क्योंकि मर तो तु उस दिन गया था जिस दिन खुद कुसी का सोज तक लिया था अब तो पुनरजनम का समय है तो चल उठ और उठा अस्त्र जो अभी भी कुछ वलर सहाशुपा है ना खुद के अंदर वो सब ताकत लगा के लड़ आखरी सांस तक क्या पता कि आने वाला कल तेरे लिए बहुत ही खुसनमा हो तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना और अगर किसी एक टॉपिक पे आप वीडियो चाहते हो तो कमेंट सक्षन में जरूर बता देना अगर चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना मिलते हैं अगल झाल